नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, ये जो वीडियो रहेगा पालक का बीज लगाने से लेकर के दो बार पालक हार्वेस्टिंग तक का एक कंप्लीट वीडियो रहेगा। और ये जो दोस्तों पालक का बीज है, ये मैंने लास्ट ईयर खुद अपने प्लांट से कलेक्ट किया था। और दोस्तों, इस पालक के बीज को मैं लगाने के लिए इस बोरी के ग्रो बैग का यूज कर रहा हूँ, जो कि मैंने खुद बनाया है। और इसकी जो गहराई मैंने रखी है पालक लगाने के लिए, वो लगभग चार इंच की है। तो दोस्तों, इस तरह का सुंदर ग्रो बैग घर में पड़ी हुई बेकार आटा दाल की बोरी से आप भी बना सकते हैं। मैंने आपके साथ वीडियो भी शेयर कर किया था कि किस तरह से आप जो है बेकार बोरी से ग्रो बैग बना सकते हैं। उस वीडियो का लिंक मैं आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उस लिंक पर क्लिक करके वह वीडियो देख सकते हैं ग्रो बैग बनाने का। तो दोस्तों, पालक को उगाने के लिए मैंने जो है मिट्टी पहले ही भर रखी है ग्रो बैग में। और दोस्तों, आप जो हैं पालक को लगाने के लिए चाहो तो सिर्फ नॉर्मल गार्डन सॉइल का यूज कर सकते हैं, बट मैंने दोस्तों यहाँ पर जो है मेरी पुरानी गमलों की जो मिट्टी थी वो मैंने 50% ली और 50% इसमें जो है वर्मी कंपोस्ट ऐड कर दी है। तो दोस्तों, पालक के बीज को मैंने ना तो भिगोया है ना मैंने सुखाया है, और जर्मिनेशन रिजल्ट जो है बहुत कम रहेगा, इसलिए मैं ज़्यादा संख्या में बीज डालूंगा, क्योंकि ये मेरा लास्ट ईयर का बीज है, खुद का कलेक्ट किया हुआ पालक के प्लांट से। तो दोस्तों, मैं जो हूँ कुछ इस तरह से पालक के बीज जगह जगह पर जो है चार चार पाँच पाँच बीज डाल रहा हूँ। तो दोस्तों, आप चाहो तो मेरी तरह बीज का जो है छिड़काव कर सकते हैं, फिर सीधे ही पूरे ग्रो बैग में बीज का छिड़काव कर दीजिए। और दोस्तों, उसके बाद मिट्टी की जो है एक पतली सी लेयर से आप सीड को कवर कर दीजिए। और आप यदि किचन गार्डनिंग करते हैं, पालक, मेथी, धनिया किसी भी सीड को आप उगाते हैं, तो आप जो हैं पेशेंस रखना सीखिए, वेट करना सीखिए, इंतज़ार करना सीखिए, सब्र करना सीखिए। क्योंकि दोस्तों, ये जो वेजिटेबल्स होते हैं ये हमें एक दो दिन में नहीं हार्वेस्ट करने को मिलती हैं, थोड़ा समय लगता है। फिर समय चाहे कितना भी लग जाए, लेकिन सब्र का फल हमेशा मीठा होता है। आप एक बार लगाइए और जब आप खुद की तैयार की हुई सब्जी को जब आप खाएंगे तो आपको जो है काफ़ी आनंद मिलेगा। तो दोस्तों, इस तरह से बीज को कवर कर देना है मिट्टी से, उसके बाद आपने भरपूर पानी देना है। अगर आप तीन से चार इंच की गहराई वाले पोट में ग्रो बैग में पालक का बीज लगाते हैं, और दोस्तों आपने ग्रो बैग को फुल सनलाइट वाले स्थान पर रखना है, या फिर आप पार्शियल सन में भी रख सकते हैं अगर आपके यहाँ पर दिन भर की जो है धूप नहीं आती है। दोस्तों, हमने जितना बीज पालक का डाला था उसका 50% ही जो है जर्मिनेशन रिजल्ट हमको मिला है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं प्लांट जो हैं काफ़ी सारे उग चुके हैं, लेकिन इधर उधर पानी देने की वजह से जो है थोड़ा बिखर गए हैं। बाकी दोस्तों, पालक का बीज हो या फिर किसी का बीज हो, अगर टेम्परेचर कम है, सर्दी ज़्यादा है, तो जर्मिनेशन रिजल्ट जो हमें देरी से मिलेगा और प्लांट की भी ग्रोथ स्लो रहेगी।
तो दोस्तों अभी हमारी पालक जो है इतनी बड़ी हो गई है कि हम फर्स्ट हार्वेस्टिंग कर सकते हैं और इस हार्वेस्टिंग की हुई पालक से पालक पकोड़े बना सकते हैं, पालक पनीर बना सकते हैं, पालक की भाजी बना सकते हैं। तो जल्दी से हम जो इस पालक को काट लेते हैं। दोस्तों मेहनत करके आप जो हैं एक बार पालक के बीज लगा लेते हैं। मैं सिर्फ आपको एक तरीका बता सकता हूँ कि इस तरीके से लगाइए, बाकी आप अपनी जगह के हिसाब से ज़्यादा मात्रा में लगा सकते हैं, फिर कम मात्रा में लगा सकते हैं। तो मैंने आपको तरीका जो है बता दिया है। तो और एक बार हम जब मेहनत करके अगर हम बीज लगा लेते हैं तो मेहनत का फल हमें जो है कुछ समय बाद मिलता ही मिलता है, जैसे कि अभी आप इस वीडियो में देख रहे हैं। तो हम जो फर्स्ट हार्वेस्टिंग कर रहे हैं और मैं आपके साथ सेकंड हार्वेस्टिंग भी इसी वीडियो में शेयर करूँगा। तो दोस्तों फर्स्ट हार्वेस्टिंग में जब हम पालक को काटते हैं तो उसमें हमें जो है ज़्यादा पालक नहीं मिलती है, क्योंकि दोस्तों जब फर्स्ट टाइम सीड जो है जर्मिनेट होता है तो उसमें पाँच से सात पत्ते ही बनते हैं, लेकिन सेकंड टाइम जो है वह डबल हो जाते हैं। फर्स्ट हार्वेस्टिंग के पाँच दिन के बाद का अपडेट है। अभी आप देख सकते हैं दोस्तों पालक के जो पत्ते हैं वह दोबारा से बड़े होने लगे और नए नए पत्ते भी जो हैं पालक में निकलने लगे हैं। दोस्तों जो हमने फर्स्ट हार्वेस्टिंग की थी उसके बाद का ये सेकंड अपडेट है जो कि पंद्रह दिन के बाद का है। अभी हम जो है सेकंड हार्वेस्टिंग फिर से कर सकते हैं और अभी जो है आप देख सकते हैं पहले की बजाय अभी पत्ते ज़्यादा हेल्दी हैं पालक के और जो है ज़्यादा बड़े भी हैं और जो है ज़्यादा संख्या में हैं। तो दोस्तों इस बार यदि आप एक बार मेहनत करके पालक का बीज लगा लेते हैं तो आप सर्दी भर कई बार आप जो है पालक हार्वेस्टिंग कर सकते हैं और अपनी जगह के हिसाब से कम या ज़्यादा मात्रा में लगा सकते हैं। मैं सिर्फ आपको एक तरीका बता सकता हूँ और मैंने इस वीडियो में आपको बता दिया है कि इस तरीके से आप जो है पालक लगा सकते हैं और आप जो है कई बार सर्दी भर जो है पालक का मज़ा ले सकते हैं। तो जल्दी से हम जो है ये सेकेंड हार्वेस्टिंग भी कर लेते हैं। तो दोस्तों हमने जो है दूसरी बार पालक की हार्वेस्टिंग कर ली है। उम्मीद करता हूँ आपका ये वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। और नए हैं इस वीडियो पर तो gardening in pot YouTube channel को सब्सक्राइब करके घंटी भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरे आने वाले किचन गार्डनिंग रिलेटेड सभी वीडियो को नोटिफिकेशन आपको भी मिलते रहें और आप भी जो इस तरह से किचन गार्डनिंग करना सीख सकें अपने घर की छत पर ग्रो बैग में गमले। आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं किसी और नए वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, happy gardening.